हेलो बच्चों कैसे आप लोग बढ़िया है सो हम लोग कुलंब स्लॉप पर लिए कंप्लीट कर लिए सो ना रिश्टार्ट न्यू टॉपिक इस इलाक्टिक फिट ठीक है अप क्लास निए प्रोग यह टूपस उपूंध प्रोंट्र्ष यह कंटांट सब्सक्रेंद पिछा जोटोंध इस इस अस्टार्ट थिए कहीं भी दूर भी रखा हुआ है तो जो जो बोलते हैं फिल्ट फोर्ट और नॉन कॉंट फोर्ट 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 फो यह शब्लोव Lewis Wat एनी पॉइंट विल्ट्रिक फॉर्स एक्सपिरेंश्परिण चार्ज तो इलक्टिक फिल्ड एज इलक्टिक फोर्स एक्स्प्रियेंच पर उनिट चार्ज वाइज फोर्स एक वेक्टर है और चार एक इसके लड़ तो हमने वेक्टर बोले इसको दिक्कत है वाइज करने के लिए गया है हमने दाप्टर को सकेलर से डिवाइड किया है इसको से क्या बनेगा वेक्टर सो एलक्टिक फिल इस फोर्स पोर्मिट चार्ज तो अध्र पांटिटी तो एसाइट एसाइट नीउटन पर कुलंब SI unit is Newton per Coulomb okay so what we got E is equal to F by Q so what is F F is Q into E it's a vector equation now if Q is greater than 0 then force and electric field will be parallel जिदा है डिरेक्शन होगा electric field का उधा ही रेक्शन होगा electric force का पर जानते हो multiply vector by a positive direction रिमें से हमने E को क्यों से multiply किया तो F और E क्या होगा पार्लर and if Q is less than 0 then F and Q will be anti-parallel means F and electric f and E will be anti-parallel means they are in opposite direction opposite direction are in opposite direction okay so F is equal to Q into E if Q positive to F or E parallel Q negative to F or E anti-parallel they will be in opposite direction let's simple example are on the form If we have free अब अगर किसी रीजन में इस पर तो इधर लाइगा इस पर इधर लगेगा इस पर इलक्टिक फोर्स इधर लगेगा तो क्हुछ लेगा । फॉस पे लिठ वही होगा जो वी होगा जो छांज नीकियोटम से लेक्षा नेकान अग Template होगा सिंपल रफ्टरी कुछिस्टन है कि इसको चाप लो फटाप फटाप लिए होके अब मैं इसको मिटाता हूं कि और सिंपल कोश्चन करता है सिंपल सिंपल कि एक सिंपल को संगते एं ले से जों अलगेक्टिक टिर्टाइक्स पास देसे यज वाई 6 Coulomb then what is force experienced by this charge 120 i-cap minus 120 i-cap 120 j-cap none of this Newton simple simple charge निगडिया है और एलेक्टिकल उदर है तो फोस्टिकल की अपोईट होगा सब्सक्राइब क्या होगा अगर आप देखोगे तो माइनस इंटू 20 और क्यों से मंटिप्लाइब भी करोगे तो 6 सब्सक्राइब अच्छे को संब्सक्राइब करते हैं कि एक रीजन में इलक्टिक फिल्ड और की रिएक्शन में और हमने यहां पर एक चार्ज रख दिया फाइव माइक्रोब कुलंब और एक फिल्ड टू इन्टू टैन पावर सिक्स्ट्रम पर कुला तू निकरते त्री इन्टू टैन पावर सिक्स्ट्रम पर कुला वर्टिक अब यह चार्ज हवा में बालेंस है और जी कोई इसको हमने हवा में इसे ही रखा हुआ है इस रीजन में उपर की तरफ है मैं क्वाटें मास आफ देश चार्ज पार्टिकल हो गया सिंपल है क्या से हमने मास पूछा रहा है इस पर खोश लए एक नीचे आर्थ का लेगा एंजी और चार्ज पॉलेडिव है एलक्टिक फिल उपर है इस पर खोश लएगा उपर की तरफ कितना क्यू इंटू ई सब्सक्रणा तब रखेय कि अग Phillips fully एंगे क्यूकु आस्प्लीवियेए क्यों दूकि क्योंकि आए कि अग्यूक डूकी तो ऑसक्रणा को क्योंकि थेस्तेजी आजीओ अब जब जब गहुंत सी प्रीशन कर्षा रहा है नेस्ट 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 छलो सिंपल करते हैं इन रिजन देजा एलक्टिक फिल्ड अब इन अप्वार डिरेक्शन दिसमेच को तू इंटू 10 पावर 6 नीटन पर कुलम यह एलक्टिक फिल्ड है अब हमने एक पार्टिकल को एक टावर से ड्रॉप किया पार्टिकल को टावर से ड्रॉप किया पार्टिकल का मास कितना है पार्टिकल ड्रॉप फ्रॉं टावर पार्टिकल एज ड्रॉप फ्रॉं टावर उसकों से ड्रॉप किये मास्व पार्टिकल इज चार्ज पार्टिकल इज 50 माइक्रो कुलंब 50 माइक्रो कुलंब ठीक है and mass of particle is, mass of particle is 20 kg 20 kg okay height of tower is 40 meter height of tower is 40 meter so particle drop from the top of the tower then find time taken by particle to reach point B find time taken by particle to reach point B find time taken by particle to reach point B we have a tower of height 40 meter a particle of mass 20 kg and having charged 50 microcoulomb has been dropped from point A then find time taken by particle to reach point B we have been given G is equal to 10 meter per second square option A 2 second option B 2 root 2 second option C 4 second option D none of these option B none of these photo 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 you have to find time come a particle to reach the bottom of the tower option A 2 second option B 2 root 2 second option C 4 second option D none of this is okay simple है हम इस पार्ट को प्यक्याव फोस्लाव देखते हैं उस पे नीचे लेगा आर्थ का फोर्स Mg और उपर क्या लेगा सदिख्ता कोंश्न कांग प्यक्या याट आर्ट का लेगानगदगा इस Alli से लेगा लेगएं और नीचे लावगादेट लेगा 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 लेगादेट naught लेगएं नीचे लेगादेगे 1.0-6 5 meter per second squared कामको इसका निकल गया अभ हम नीजे को मालते हैं positive इसकेंद अप्लाइब एककोल टो क्योंटी प्लास हाफ एट्वाइड जिम्पल एककोल टो युदी प्लास हाफ एट्वाइब क्यों एकप इतना है निशेंट इस तनक ती प्लेटो फाइब टी एस्वाइड सो टी प्लेटो फोर सब्सक्राइड ती प्लेटो पॉर सब्सक्राइड किसी को डाउट है नहींट मिटा है इसको सिंपल था इस पर एक और करते हैं इस पर बाद में लोटेंगे है यह मोई सिंपल क्या है समझाना संप्राइग है बिसिक्स एलक्टिक सेफ्वल्द पहु एलक्टिक एक सिंपल को सब्सक्राइब करते हैं कि एक पैंडूलम है ठीक है कि एक स्ट्रिंग से हैंग कर रहा है फाइब लिटर और इसका मास है कि मास क्या है कि अब हमने इस पर चार्ज दिया हुआ है क्यों चार्ज पता नहीं है और हमने आप गलक्टिक कर दिया कितना का टू इंटो टैन पावर शिक्स नीडरन पर कुम का तो यह यह यहां पर जैसे पहले वर्टिकल था लेक्टिक करते हैं डिफलाक्ट हुआ और यह इस एंगल पर आके रुप गया यहां पर इक्क्लूरियम में आए यह है इसका इक्क्लूरियम पोजीशन पहले क्या थो पैंडोलां वर्टिकल था अब उसको आपने जोहीं मुलक्षण से रखका दिया इसे कुछ चार्ज आओगा पोजिटिक चार्ज है कुछ हमने इदे रटिक फिल स्विच ओन किया यह इसा हो गया यहां आके रुप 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 Tension in the string, Tension in a string at equilibrium, Find Tension in a string at equilibrium, Tension in a string at equilibrium, Option A 20 Newton, Option B 25 Newton, Option C 60 Newton, Option D none of these, Simple, initially that string was vertical, once electric field is switched on, it forms unless it is vertical, then Find Tension in a string at equilibrium, what about it? हो गया दो सिंबल है आप यहां पर दो देखाए फोस लगड़ा है इधर टेंशन लगेगा स्टिंग में इधर लगेगा एमजी अर इधर लगेगा इलाक्टिक फोस अर यह एंगल कितना है 37 है रइट अब गता होगर एकले में है और हडा सम्नेट फोस्ट क्या होगा जीडो एक्स में भी और वाइमें नेट फोस्ट जीडो करें यह यह नीचे लगए एमजी सब्सक्राइब एक टी कॉस्ट 37 सो अफनेट इन वाइए जीरो सो वाइं नीचे क्या है एमजी एमजी मींस कितना ही है 20 अरुपर कितना लागाए तीकोस 37 सो भाइए तीकोस 37 जीपाल 220 मिस टी इन 2 4 by 5 इक्वेल 2 20 जीपाल 2 25 विल्टन पूटिकार जो को चो किसे 20 ऋपर लेगा अकिष्यर्टी ओस्टिकार नीचे बेए टीकोसं इसे एक्स में देखें एक्स में तो हमको लिए आप अब हमको निकालना है चार्ज चार्ज क्या है चार्ज क्या है चार्ज है ऑट फटरी और घूए एकौल टो वाट क्यों एक्कोल टोफ ऑप्शन एफिफ्टी मैक्रोकुलम, उसन बी सेवन पॉईट फईद मैक्रोकुलम, उसन से फईद मैक्रोकुलम, उसन दी लाफ टिच, आपको सबको पता है न कि कॉस्ट 37 होता है फोर भाई फाइव एंड कॉस्ट 53 होता है थ्री वाई फाइव मैं क्वेश्चन एक पड़े वेल्यू आपक्यू ऑप्शन एफ 15 मैक्रकॉलम ऑप्शन भी 7.5 ऑप्शन सी 5 ऑप्शन डी नना देच हो गया चलो में कर रहा हूं ऑगर वाई में हो हमने में च्ना घ्राइब आपक्शन गया लग रहा है लोगर फिप्ट्टी थ्री तो टी पॉस्ट 53 इस इप काल टू फ टी कितना हैए 25 ट्वेंटीफाइव त्वेंटीफाइव फैइपक्टू दू वाईपक्वाइव एपक्टू प्वक्टू इंटु है 55 so 15 equal to q into e so q equal to 15 by 2 into 10 power minus 6 coulomb that is 7.5 micro coulomb so answer is b clear so yeh tha basics electric field kya hotta hai it's different from specifications that I can air force there right as equal q into e clear okay propia electric field lines play it как о ч да не знатных фил ла инс killed line कि अधिक फिल्ड लाइंज तो यह क्या है तो यह कुछ अधिस्ट नहीं करता है वह हमको किसी पॉइंट पर जैसे अधिक प्रजेंट है अधिक प्रजेंट है कुछ रूप देना कैसे दिखाना कैसे करें कि कि इतना क्या है कि कुछ वह एग्जिस्ट कर रहा है अब हमको उसको आपस में कॉम्निकेट करने का नहीं को को देखा नहीं है हमको इसको आपस में कॉम्निकेट करना है तो कुछ हमको कुछ रूप देना पड़ेगा तो इमेजनरी लाइन्स तो रिप्रजेंट इलेक्टिक फिल्ड एट एनी पॉइंट हमको इलेक्टिक फिल्ड किसी पॉइंट पे दिखाना है तो इसके लिए पुछ लाइन कॉर विसके कर सकते हो तो हम इसको ढूब कर रहे हैं तो देखके अब क्या होगा मांगनिचूट क्या होगा इससे एक आडिया देता है आप क्लीए सौ नुकिए एलक्टिक फिलений आर आपिवी लाइंस लेको ऑप्टिक फिट्लाइंस और इमयिन्यरी लाइंस और इमयिंतरी लाइंस तू तू zakषंट लेप्रिजेंट एλαक्रिक फिल्ट कि एड एनी पॉइंट डिफी जोट नहीं है लग्टिक फिल लाइन्स आर इमेजनरी लाइन्स तो रिपर्जेंट एलक्टिक फिल एड एनी पॉइंट तो है अब कुछ भी डॉब करेंगा था यह वह नहीं है यह होता है तो ऐसा फॉलो करना चाहिए कि किसी को भी देखके हम समझ प्रपर्टी है तो हम अपना कुछ अलग करेंशन लेगा फिर पता ही चले कोई कुछ भी ड्राकर दे बाइठा रहेगा तो यह सब करनेंशन जिसको हम फॉलो करते हैं और वो उसकी प्रपर्टी को दिखाता है उसको उनको देखें जैसा इसा कुछ फॉलो करता है तो फिर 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 in Jain Two, इल틱 फिल्द लान, at A na और रिवा mater больше np Portal forеш वह बिलेकलर ने नल its पेर आउत लाप्तिक फिल्द लावधोक ऐड़े आणवीज का हुआई and it also gives net force experienced by plus one Coulomb charge at that point so so electric field lines so electric field lines are also called as electric lines of force इसको बोलते हैं मैं क्या लिख्या भाइन दोपॉइंट आपसों कर दो पर एजांपल किसी ने एक एशनी अश्सा दे रिढ़िया अब हमको अगर यहां पर निकालना है कर सकता है उस सब के कारण जो यहां पर सारे चार्ज के कारण नेट फिल्द सारा जो जितना वी जो एक्रेट कर सकता है उस सब कर net effect है ठीक है दूसरा इक और आलसो गिल्स नेट फोर्स एक्स्प्रियेंस्ट बाई प्लस वन को रख देते हैं इस पर एक सन यह होगा इस पर यह होगा और यहां पर जितना क्या होगा यहां पर मतलब किसी पॉइंट पर अगर हमको पहली बता है वही फोर्स एक्टर है तो फोर्स का मगनिचूद देगा इलेक्टिक फिल का ट्रेक्शन हमको माली यहां पर इंगाना इलेक्टिक क्या है हमें यहां पर प्लस प्लस फॉल्म रख दिए घर इस पर फोस लगा इधर जितना फोस लगा वह टेक्टिक होगा और जिस रहते फिल का लाइट पील्स नहीं बोलते हैं कि मैंने लिमने पर्णा फेल नंहीं हुटा है मैंने फिल्णाइब अगे हम पडहें अग्रिन काओं इसलत लग्रेटिक फिल्णा प्रूश नहीं हू hemp a जिल्ड्ड यपारमे और बिह सब्सक्राइब कीज़ा आ समय हूँ also gives force expand that plus one, the force the force connects to your direction secondly here second electric field lines electric field lines originate originate at either at either plus charge or infinity electric field electric field lines originate at either plus charge or infinity समझते हैं इसको electric field lines originate either at plus charge or infinity अब इसको थोड़ा समझते हैं देखाओ माल यहां प्लस रूप चाल जाकते हैं अब बताओ हमको निकाल इसका electric field हम चा करें इसे प्लस रखेंगे प्लस रखेंगे प्लस रखेंगे प्लस रखेंगे प्लस रखेंगे इससे electric field line बाहर जाएगा इससे दूर जाएगा हम आपको भी बता रहे हैं कि जब भी electric field lines निकालना है electric field line ड्रॉप करना है आप उहां प्लस रखो उस पे जो फोर्स लगेगा वह देगा electric field कि ग्रहा जो को सब्शन को रिक्टे करेगा मतलब इससे इलेटिक फिलल इससे टीहां से ओरिजिनेट हुआ ठीक है अब माले माइनस q रख दिए अब यह मैनस q charge प्लस 1 को attract करेगा है रिपेल करेगा मतलब फ्लस 1 कुलम्ब चार्ट अब इसके पास आएगा किधर प्लस 1 एक्ट्रेक्ट होगा えて सब प्लस वान को यह एक इसपर यह था प्लस क्योंगे यह मैनस क्योंग अब बताओ यहां पे लाक्टिक लाइड तक भूग प्लस चाहर्ज पर और यहां पर कहां सोर आरा कहीं से कहीं से आ रहा है कहीं से आ रहा है कभी भी माइनस चार्ज से नहीं होगा और तर्मिनेट कहां होगा यह इसका मतलब क्या हुआ कि अब यहां से अब दोनों का नेट देखना पड़ेगा प्लस क्यूंका अपना फिल्ड है इसका नेट कुछ ऐसा होगा कि नेट इफेक्ट कि देखो यहां सारा ओरिजिनेट हो रहा है और यहां पर सारा टर्मिनेट हो रहा है अब इसको बीच में ब्रेक नहीं कर सकते हैं मतलब या तो यह जाएगा मैनस क्यू तक या इंफिट तक कहीं बीच में ऐसा नहीं कैसा बीच में ऐसा हो गया ब्रेक करिए ऐसा नहीं होता है यहां तो मैनस क्यू पर जाकर टर्मिनेट करेगा या इंफिड लग जारेगा जि प्रशाइब चार्ज और इन्फिनिटी एक्जामपल लिख लोगे इक्जामपल में ले धॉरब लो गार लिए कंट आप इसी से लिए प्रोपर्टि थर्थ है पली खुरी श्यारण का ना पर लिए सब का अब मुलो के लिएक्ट्रिक फील लएंस थ无त अर्वीमाइट पली से ओरर लिएक्ट। अब लेक्ट्स फीलूंस अर्फिलिएट माइस तर्मिनेर्ट अब मेंनक्डे इढ़ा फोर्थ लिखिए है इसलेटिट थे आपको एस्पेम भी क्या हूं फोर्थ इल्टिक फिल्लाइन आर इल्टिक फिल्लाइन आर इल्टिक फिल्लाइन आर continuous curve in charge free region electric fill lines are continuous curve in charge free region simple है अब दिन आपको बताया कि अगर माल लेकि कोई एक रीजन है करता है और इस आपने करता है और जब नहीं किया मतलब इसके क्लियर मैं अब ही बताया कहीं तर्मिनेयर अब अगर रीजन चायर कि नहीं है और जो मैंस चार्ज नहीं है मतलब टर्मिनेट कहीं नहीं कर सकता है तो इस लाइज इस कंडी निवस कहीं बीच में ब्रेक करने वाला नहीं है कि नेस्ट कि नेस्ट परपर्टे कि अच्छे प्लाव यह क्या सेटमेंट में दे रहा हूं इस लेक्टिक फिल लाइन परजेंट एलक्टिक फिल लाइन रेपरजेंट पाथ टेकन भाइप्लस वान पूलाम्यों प्लूश्या और व्ल्स समझो कौस्यं पो कुष्ट्न यह मतलु है मैं अगर ही लिए अगर हम प्लस वन कुलम्ब छार्ट छोड़ दें तो क्या यह पाठ लेगा यह त्री यह फॉल्स एकल लाइन्स रिपरजेंट पाठ टेकन बाइब प्लस वन कुलम् तुव और फॉल्स ट्रू और फॉल्स एलक्टिक फिल लाइन्स रिप्रजेंट पाफ सेकेन बाइ प्लस वन कुलम चार्ज ट्रू और फॉल्स मतलब हमने कुछ ऐसा पाइलेक्टिक फॉल्स गलती करते हैं लोग कैसे देखो हमने प्लस वन को चार्ज को छोड़ा इस पे इधर फोर्स लगा इसका यूँ इधर आया अब जोहीं यहां से इस पॉइंट पे आया इस पे फोर्स लगा कुछ और सा सिंपल करते हैं माले कि मेर एसा हमने जब यहां पर लगा ना इसका यूँ इधर आया और अब एक्सेंर हो गया य्यूँ इधर है यह इधर होता है यूप्लस एडटिक प्लिपीच में कुछ होगा तो कि मैं फिर से बोल रहा हॉं है कि हमने यहां पर चार्ज को छोड़ा माल यहां से रिलिज्टिया तो इस पर फोर्स लगा इसके टेंजेंसियल डिरेक्षान में उधर जाना चाहेगा लेकिन यहां से थोड़ा आगे आते ही थोड़ा आते ही डायक्षान आप फोर्स चेंज कर दिया मतलब अगे ते संधर हो गया तो समझो यू इधर था और अगे तो वी होता है यू प्लस ट मतलब यह बात नहीं दिखाएगा क्लियर हाँ अगर यह बिल्कुल ऐसा होता है इसको पूलते हैं इस केस में अगर हमने यहां पर छोड़ा खोश भी इधर लग रहा है और हमेशा एक्षासर इधर ही है तब वो इधर चलते रहेगा बट ऑलबेज इपटेंग करेंगा क्या अगर इस तरह से स्टेट है इस केस में हमने यहां पे एक प्लस बंप चार्ज को रखा अब प्लस बंप पूलम चार्ज पर फोर्स इधर लगा इधर ज़र दना शुरू किया और लगातार फोर्स उधर ही लग रहा है इस लाइन पर चलते रहेगा अब आप समझो कि यहां से इसे बैंड कर दिया तो यहां से समझ अच्छा है हमने ऐसा बैंड कर दिया फिल्ड नहीं अब यहां से इधर चलना शुरू किया था इहां आते ही इसका यू इधर था और फोस्ट इधर लगया कि कुछ बीच का रास्ता लेगा नौ यह चार्थ इ इसका इवार और दिखा रहा हूं इसमें लोग करते हैं कि को अगर इस पर फोस्ट इधर लगा तो इस जाना शुरू करेगा इधर जाना जो ही शुरू किया अब यहां से यहां आया इस पर फोस्ट इधर लगने लगा तो इसका इधर था अब इसका इधर है तो net velocity कुछ इधर होगा चो भी इक्वल टू यू प्लस 80 80 कुछ इधर है तो गक्तर इधर आएगा कोई दिखकर तो अ कि नहीं करता है हमेशा हमेशा अरे पर देंट होगा उसके इसमें पाथ हुई लेगा क्लियर आपके नेक्स्ट पिकल और टिट फिल लाइन डॉट इंडर सेट इच अधर ठीजिए लाटिक क्फिल लाइन डॉट इंडर सेट इच अधर कि आप हम माले की दो गिए दिख से कुण झाले के लोगा एक यह लॉट कि लाइन राइन हे था कि यहां पर कट किया यहां पर कितने टेंजेंट को इधार कर देगा और यहां पर यहां पर दो टेंजेंट हो गया और हमने बोला पर दो टेंजेंट टु एलक्टिक फिल आइंज गिव नेट इफिल आड़ अगर माल यहां प्लस वन कुलम रखेंगे और पॉसिबल एक आदमी एक इंस्टेंट पर किसी इक रहें चल सकता है ना अब यहां के प्लस वन कुलम रखेंगे इसके हिसाप से इधर जाएगा इसके दर से पॉसिबल है क्या नहीं को इक्षिण रहा सकता है या किसी पॉराइट पर नेक्टिक फिल फ्रयार फेली क्यों सकता है और इहां पर बोला यांग है अभी आपको बताए त्tor्याय तेंज other, like now, because, because at point of intersection, because at point of intersection, two tangents are possible, because at point of intersection two tangents are possible, since net electric field at any point, since net electric fields at any point, can't be in two different directions, so electric field lines can't intersect each other, clear? I think language , why electric field lines intersect clear, if they will intersect at point of intersection two tangents are possible, means we have two different directions of innate, which is not possible, so they can't intersect each other, next point, next point, electric field lines never form closed loop, electric field lines never form closed loop, electric field lines never form never form closed loop, , as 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 हम एक circle लेते हैं तो किसी point पे electric field भी टेंजेंशियल है और दोनों का direction सेम है तो वर्कटन क्या होता है f.ds यहां पर f क्या है qe.ds और qe इसको बाहर में लिएगे इसको बाहर लिए इसको बाहर में क्या बचाई क्या है इसका इंटिकेसम क्या आप पूरा यह इसका सारा डिया इसका त्यक्तों पाइर आज तो एक मेंटवस्ट इसका न ट्यूण वर्ट कारी फोर्ट रिट्स च्क्राइुद डीटिक्ति यह किया है को एक जामपल देके दिखाएं कि अगर किसी पॉइंट पर एलक्टिक फिल्ट अगर यह क्लोज लूप है तो हर पॉइंट के लोग एक चार्ज को लेकर चलें यहां से यहां तक तो वागण पर एक्टिक फॉर्स सिंस्टिक रड़े जीरो ठीक है कि पोटेंशिल इनिस्टियल और फाइन दोनों से में तो अब हर पॉइंट पे फॉर्स और डिस्प्लेस्म पर इसका मेंन दोनी यह जो जो सब्सक्राइब बेस सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको बाहर ले सकते हैं इंटेशना बीएस का जिए टूपाय आज सो एक मिज़े टूपाय यह जिरो डिट्क टर्टिक व्लाइंस कांट फॉर्म टोज यह और प्लोग नहीं होता है you are not clear, okay, next so, we are connected, we will close this electric fluid line, possible? नही गैंने, next we can see, density of electric fluid lines at any point, density of electric fluid lines at any point, अग्टिक विल्टिक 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 विल्ट सब्सक्राइब कि इसका मतलब कि देंसिटी हर्थ किसी विजन में नंबर आफ लाइन इन सेम एडिया सेम है मतलब इलक्टिक फिल क्या है इनिफॉर्म इसका मतलब क्या हुआ अगर यह पॉइंट यह है और यह पॉइंट भी है और यह इसका मतलब क्या हुआ इंटेंसिटी मतलब क्या मानीचूड अफटिक फिल्ट इंटेंसिटी में मानीचूड अफटिक फिल्ट इसका मतलब इसका मतलब इस गर्जन इवी कोड़ाउट नहीं तो यह अगर हमको दिखाना है कि सीजन में कि एप यह इसा ड्रॉप करेंगे मुझे के एप प्लेक्टिक फिल्ट काम है माले को एसा ड्रॉप कर दिया अब यह है कि वी है यह ओल्मोस सेन है अच्छे जाने हुआ मालों यहां के वीच सेमें है यह गाप सेमें है और करक्ट है यह गड़न इवी गड़न इसी मुझे है और कि यह ग्यालों इसी गड़न क्यों से है हमने ड्रॉप क्या लग्तिक फिल्ट लाइं काम्ट कर्या है मुझें अबैं से लिगने ईप्टिक क्यों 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 से है श्राइब एंगारं मतलब क्या स्ट्राइब है इस प्रपेश्च्स प्रपो स्ट्राइब लिए उसे नहीं मतलब एंसोह विए सो देंसेटी अप्ल नांग्रातिक नियुक्त तो इंड़ विए जान आ गोई सम्झों है कि अगर्ण उसको मैंस देखेंगे रहा हूं हमने प्लस क्यों चाल लिया और इसका फिल लाइन ड्रॉप किया कि अई सथा अब यहां दिखाए बेचे हैं कि इसका ऐसा फिल लाइन था अब इस त्यांना सब्चों ऑब देखो यहां पे डेंसेटी बहुत ज़्यादा है जितना फिल लाइन है यहां पे क्रॉस कर। कर रहे हैं बस इतने अडिया में बट यहां पर सेम फिल्ड लाइन के लिए इतना लग रहा है मतलब आज वी गो अबे डेंसीटी ओफ फिल्ड लाइन डिक्रीज इधर जा रहे हैं डेंसीटी ओफ फिल्ड लाइन डिक्रीज कर रहा है it means as we go away intensity of electric field decreases अभी आपको बचा चुक है intensity of electric field at any point is proportional to density of electric field lines so as we are going away density of field line is decreasing maintenance of electric field is decreasing यहाई electric field बहुत strong है और जिसे से दुर जान फिल घट रहा है परहेंगा है मैं से भी दिखाई है कोई डाउथ है पड़ताए नए आगेipर लिखे है ने यह को बारोल्ट नम्बर अपेललक्तिक्ट Bay الد तोडिक आगे को बाड़न originating from positive charge or, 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 terminating at negative charge, number of electric field lines originating from positive charge or terminating at negative charge is proportional to, is proportional to, is proportional to magnitude of charge, is proportional to magnitude of charge, let me repeat, number of electric field lines originating from positive charge or terminating at negative charge is proportional to, is proportional to magnitude of magnitude of charge. समझते हैं, अभी हमने द्राव किया था, यह प्लस क्यों है, और यह माइनस क्यों है, आप दखो भी हमने इसे द्राव किया, यहां से यह निकाला, फिर इसको एहां टर्मीनेट किया और इसको यहां लाया कि यहांसे यहां से निकाला यहां से निकाला और इतना ही यहां पर टर्मीनेट किया, अगर है।ester दिखा है यह तो प्लस ट्व क्यूn और यह होता मैनलस उस केस में हम से नहीं रखते हम यहां से जैसे में दिखा है यह दिखा है अब अब मियंद है अगर यहां से कि तरही हैं यहां हम को 16 करना करता है कि यह कि अहां से दिखा रहा है यहां जो चार्झ पर यहां से सिक्सलाइंस निकलत रहे हैं मैंस्ट यहां जो चार्ष है इसका इसके मैंश्уд का है क्लियर मादिक यहां पर MOD मेराक यहां पर विडालगी को हमको अगर यहां डवल 3 367-90 क्लियर कोई डाउट है सो कितना लाइं ओर प्लस चाहर से कितना लाइं टेमें रहे हो चाहर से मैंनि चूट के प्रोपोर्शनल है इसे इस प्रोच पूछा था इस पर मिटा रहा है एजांपल आप लिख सकते हो एजांपल पड़ा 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 एजांपल लिख लिए है ओके मिटा रहा हुआ है कि एक पास है कि कुछ त्विल लाइं ड्राप क्या हुआ था है ऐसा अ हुआ है कि उसके बाद था यहां कुछ पॉइंट एडिया हुआ था यहां बी और यहां से आप संगे की वन बाइक क्यों टू इपल टू आप संगी की वन बाइक क्यों टू इन मैंस टू आप संसी है थार्ट चार्ज टू टू आप संगे यहां टू आप संगे यहां टू आप संगे यहां प्लीओ कर दिए may be at equilibrium at point C option E B and D कौन करएट कौन करएट option A Q1 by Q2 Q2 equal to 2 option B Q2 equal to minus 2 option C at third charge may be at equilibrium at point A option D at third charge may be at equilibrium at point C option D B and D फट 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 कौन करएट है हो गया जपसे लिपाट अब यहां कितना लाइन स्ब्सक्क्राइए यहां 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 यह मैनस हो और यह प्लस स्ट्स्काइब अब कर यह अगर सब्सक्राइब कहां पॉसिवल है सी पे पॉसिवल है एंसर क्या हो जाएगा बी एंड टेयर है ओके सब्सक्राइब क्या किया है यहां तर दिक्कत है नहीं हμεने प्रूंड है हम रे इलेक्टिक विंठीशन उस्ता बेंसक्राइब इलेक्टिक फिल लाइप अब जुनकर्ष में क्या पढ़ेंगे एलक्टिक फिल्ड दीउटू पॉइंट चार्ज फिस्टे लाइन चाहिए ठीक है ओके बाइबाइबाइब